अगर किसी भी यूज़र का Pi Coin उसके मेननेट वॉलेट में आ जाए तो इससे बड़ी बात क्या होगी। तो एक हमारे सब्सक्राइबर है जिन्होंने अपनी केवाईसी भी कंप्लीट कर ली, मेननेट चेकलिस्ट का सारा स्टेप भी कंप्लीट कर लिया और उनके पाई के मेननेट वॉलेट में एक हज़ार से ज़्यादा Pi Coin रिसीव भी हो चुका है। लेकिन इसके कुछ ही देर बाद इनके इसी वॉलेट से Pi Coin किसी और वॉलेट में ऑटोमेटिक ट्रांसफ़र होता गया। सबसे पहले तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि 50 Pi Coin Transfer हुआ, उसके बाद 628 Pi Coin Transfer हुआ, बचा कितना छह सौ इक्यासी। लेकिन ये भी कुछ देर बाद ट्रांसफ़र हो गया किसी और वॉलेट में। ये सारा ऑटोमेटिक हो रहा था और वो देखकर परेशान हो रहे थे, यानी कि जो हमारे सब्सक्राइबर है वो परेशान हो रहे थे कि आखिर ये Pi Coin कैसे ट्रांसफ़र हो रहा है, जबकि उन्होंने ये ट्रांजेक्शन की ही नहीं। और अब देखिए लास्ट में जा करके उनके पास सिर्फ एक Pi Coin बचा। अब इस वीडियो में जो हम आपको बताने वाले हैं या जो उनके साथ हुआ है उससे आपको अच्छे तरीके से समझना है, क्योंकि अगर आप वो गलती करेंगे तो आपके साथ भी यही होगा। क्योंकि Pi Network में केवाईसी कंप्लीट करना, मेननेट चेकलिस्ट करना और Pi Coin को मेननेट वॉलेट में रिसीव करना एक बहुत बड़ी बात है। और इन्होंने एक हज़ार से ज़्यादा Pi Coin अपने मेननेट वॉलेट में रिसीव किया था, लेकिन उसके बाद इनके साथ जो हुआ वो किसी के साथ ना हो और उसके लिए आपको इनके साथ जो हुआ वो सारी चीज़ें समझनी पड़ेगी और आपको अलर्ट रहना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर इन्होंने ना ही कोई ट्रांजेक्शन की, लेकिन फिर भी इनका Pi Coin इनके वॉलेट से गायब होता गया और लास्ट में सिर्फ एक Pi Coin बचा। और हो सकता है कि कुछ टाइम बाद इनका ये भी ना बचे। अब चलिए हम आपको बताते हैं कि आखिर इनके साथ हुआ क्या। तो Instagram पर इन्होंने हमसे कॉन्टैक्ट किया था और सारी चीज़ें इन्होंने बताई थी। तो काफ़ी लंबी बातचीत चली, बहुत सारी चीज़ें मैंने इनसे पूछी थी, तो बहुत सारी डिटेल इन्होंने बताई है कि कैसे कैसे क्या क्या इनके साथ हुआ। तो देखिए सबसे पहले तो यहाँ पर ये जो आप स्क्रीनशॉट देख रहे हैं या ये जो पर्सन आप देख रहे हैं, इसी पर्सन ने इनके वॉलेट को हैक किया था या इनके साथ कहे तो स्कैम किया था। अब यहाँ पर मैंने पूछा है कि आखिर हुआ क्या, किस तरीके से। तो देखिए यहाँ पर इन्होंने बताया है कि ब्रो ये वो है जिसने मुझसे कहा था कि Pi Wallet को सिंक्रोनाइज करना पड़ता है, फिर मैंने वो लिंक ओपन किया और उससे वॉलेट को खोला था एक बार। तो यहाँ पर नीचे में आपको एक वेबसाइट का लिंक दिख रहा है, तो इसी वेबसाइट के ऊपर इन्होंने अपना Pi Wallet ओपन किया था। अब देखिए यहाँ पर ये जो वर्ड है सिंक्रोनाइज, इसका मतलब क्या होता है वो सबसे पहले आप समझे। तो देखिए अगर आप किसी भी वेबसाइट के ऊपर अपना वॉलेट सिंक्रोनाइज करते हैं तो आपकी वॉलेट का सारा डाटा उस वेबसाइट के ऊपर स्टोर हो जाता है। तो यहां पर इन्होंने क्या किया कि अपना Pi Wallet इस वेबसाइट के ऊपर सिंक्रोनाइज किया था, तो जिसकी वजह से इनके Pi Wallet का सारा इंफॉर्मेशन, सारा डाटा इस वेबसाइट के ऊपर चला गया। उसके पास तो वॉलेट का सारा डाटा आ गया, तो वो आसानी से वॉलेट को एक्सेस कर सकता है और वही चीज़ यहाँ पर हुआ है। अब यहाँ पर जब आप वेबसाइट को देखेंगे तो यहाँ पर वेबसाइट में क्या है, Pi network blockchains dot com. अब ये देखने में तो रियल लग रहा है कि हाँ पाई की ब्लॉकचेन वेबसाइट का लिंक है, लेकिन जब आप इसे ओपन करेंगे तो ये वेबसाइट ओपन नहीं होगा। आप लोग अपनी आंखों से देख ले, यहीं पर सारी चीज़ें लाइव, कोई भी कट यहाँ पर नहीं होगा।
तो देखिए ये वेबसाइट ओपन नहीं हुआ, तो ये वेबसाइट पूरी तरीके से फेक है या स्कैम है, जो भी कहें, ये वेबसाइट पूरी तरीके से फेक है, ये पाई का ऑफिशियल वेबसाइट नहीं है। हम आपको पाई ब्लॉकचेन का ऑफिशियल वेबसाइट भी दिखाएंगे। उसके बाद मैंने पूछा कि आपने सिंक्रोनाइज क्यों किया था, तो यहाँ पर उन्होंने बताया कि हमें बताया गया था कि सिंक्रोनाइजेशन करना पड़ता है वॉलेट को एक्टिवेट करने के लिए, ठीक है, जबकि ऐसी कोई भी बात नहीं है। Pi Wallet एक्टिवेट करने के लिए कुछ भी नहीं करना पड़ता है। अगर आपके पाई मेननेट वॉलेट के अंदर Pi Coin रिसीव हो जाता है तो ना ही वॉलेट एक्टिव करना है, कुछ भी आपको ऐसा काम नहीं करना पड़ता है। तो इस तरीके से इनके साथ ये स्कैम हुआ है। तो अब आपको सतर्क रहना है, किसी भी वेबसाइट के ऊपर आपको अपना वॉलेट ओपन नहीं करना है। अगर आप करेंगे तो यही चीज़ आपके साथ हो सकता है। तो देखिए अभी इन्होंने मैसेज किया, उन्होंने बोला था कि ऐसा करो तभी आपका वॉलेट एक्टिव होगा, तो जबकि ऐसी कोई भी बात नहीं है। Pi Wallet को एक्टिव नहीं करना पड़ता है, आपको सिर्फ वॉलेट क्रिएट करना है, एक्टिव करने वाली कोई चीज़ ही नहीं है उसमें। तो हो सकता है कि इनको जानकारी ना हो, जिसकी वजह से इनके साथ ये चीज़ हुआ है। अब हम आपको दिखाते हैं पाई ब्लॉकचेन का ऑफिशियल वेबसाइट, क्योंकि मैंने ये ओपन किया आपके सामने और ये वेबसाइट देखिए अभी भी ओपन नहीं हो रहा है, यानी कि ये वेबसाइट पूरी तरीके से फ्रॉड है। तो अब हम आपको दिखाते हैं पाई के ब्लॉकचेन का ऑफिशियल वेबसाइट। तो यहाँ पर हम आ चुके हैं माइन पाई डॉट कॉम, यानी कि Pi Network के ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर। यहाँ पर आप थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको पाई ब्लॉकचेन दिखेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो पाई ब्लॉकचेन के ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर आप चले आएंगे। अब यहाँ से हम लिंक को सबसे पहले कॉपी करते हैं। तो ये है पाई ब्लॉकचेन का ऑफिशियल वेबसाइट, इसका नाम है mine pi dot com slash pi dash blockchain slash, जबकि वो वेबसाइट पूरी तरीके से फ्रॉड था। अब फिर से वो वेबसाइट आप देखें ताकि आपको ये सीधा सा समझ में आए कि यहाँ पर किस लेवल पर लोगों के साथ स्कैम किया जा रहा है। देखिए यहाँ पर क्या नाम है, Pi network blockchain dot com. ये भी ऑफिशियल वेबसाइट की तरह ही लग रहा है, जिसकी वजह से लोग ट्रैप हो जाते हैं, फंस जाते हैं सामने वाले की चाल में। लेकिन अगर आप यहाँ तक वीडियो को देख चुके हैं तो अब आप नहीं फंस सकते हैं किसी भी कीमत पर। और देखिए यहाँ पर मैंने अभी जस्ट इनसे पूछा आपको सिंक्रोनाइज का मतलब नहीं पता था क्या, तो इन्होंने बताया कि नहीं, तभी तो ये गलती हो गई। तो देखिए सिंक्रोनाइज का मतलब ये होता है, आप हमेशा याद रखें, अगर किसी भी वेबसाइट के ऊपर आप अपने वॉलेट को या किसी भी एप्लीकेशन को सिंक्रोनाइज्ड करते हैं तो आपका सारा डाटा उस वेबसाइट के ऊपर चला जाता है और वो वेबसाइट जिस भी पर्सन का है तो आपके डाटा का इस्तेमाल करके वो कुछ भी कर सकता है। और वही सेम चीज़ इनके साथ भी हुआ है। तो अब आप लोग अलर्ट रहें। अब चलिए हम लोग उस स्कैमर के वॉलेट का ट्रांजैक्शन देखते हैं कि आखिर वो किस तरीके से ट्रांजैक्शन कर रहा है, कितने लोगों के साथ वो स्कैम कर रहा है। तो यहाँ पर हम आ चुके हैं पाई ब्लॉक एक्सप्लोरर के ऊपर। अब यहाँ पर थ्री डॉट पे क्लिक करते हैं, अब मेन नेट, तो मेन नेट है ये। अब यहाँ पर जो एड्रेस है उस स्कैमर का वो यहाँ पर पेस्ट करते हैं और देखते हैं उसके वॉलेट का ट्रांजैक्शन। यहाँ पर जब आप देखेंगे तो आप हैरान रह जाएंगे किस तरीके से ये लोगों के साथ स्कैम कर रहा है।
बैलेंस यहाँ पर 1.52 है, क्योंकि ये स्कैमर अपने इस वॉलेट के अंदर एक भी पाई स्टोर नहीं करता, मतलब कि मिनिमम पाई स्टोर करता है, वो किसी और वॉलेट में यहाँ से ट्रांसफ़र करता है। यहाँ पर जब आप पेमेंट पर क्लिक करेंगे, असल सच्चाई यहाँ से आपको पता चलेगी। यहाँ पर आप देखिए, एक घंटे, एक घंटे पहले, एक घंटे पहले, एक घंटे पहले, एक सौ उनसठ पाई, एक सौ उनसठ पाई, one seventy two, one seventy two, fifty, fifty, सत्रह सौ इक्कीस, ग्यारह सौ तीन, छः सौ इक्यासी, बहत्तर, बावन, बीस, इस तरीके से लोगों के साथ ये स्कैम कर रहा है। यहाँ पर देखिए कितने सारे ट्रांजैक्शन ये डेली बेसिस पर कर रहा है। एक घंटे पहले, दो घंटे पहले, तीन घंटे, चार घंटे, ग्यारह, बारह, चौदह घंटे पहले बहुत सारे लोगों के साथ ये इंसान स्कैम कर रहा है। सोचिए कि इतनी मेहनत से सारे लोग माइन करते हैं और कोई इस तरीके से अगर उड़ा कर ले जाए तो उस पर क्या बीतती होगी। और पाई को माइन करना, केवाईसी कंप्लीट करना, मेननेट चेकलिस्ट करना, ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। तो यानी कि यहाँ से भी साफ क्लियर है कि ये लोगों के साथ स्कैम ही कर रहा है और ये वेबसाइट के थ्रू कर रहा है, अपना वेबसाइट यहाँ पर बना रहा है, लोगों को Pi Wallet वहाँ पर सिंक्रोनाइज करवा रहा है और उसके बाद Pi Coin गायब। लेकिन आपको इस फ्रॉड में नहीं फंसना है, आपको इस स्कैम का हिस्सा बिल्कुल भी नहीं बनना है। आप कैसे बच सकेंगे? जब आपको एक ऑथेंटिक जानकारी मिलेगी तो। और मैंने जितने भी पाई इकोसिस्टम की वेबसाइट बताई है वो सारा ऑफिशियल वेबसाइट है और हम खुद पहले टेस्ट करते हैं, उसके बाद ही किसी वेबसाइट के बारे में हम आपको बताते हैं। और जिस भी वेबसाइट के बारे में मैंने अभी तक आपको बताया है, वहां पर मैंने ये नहीं आप लोगों से कहा था कि आप रियल Pi Coin का यूज करें, उसे सिर्फ आप टेस्ट करें। मैंने आपको सिर्फ इसलिए बताया उन सब वेबसाइट के बारे में ताकि आपको पाई के पोटेंशियल के बारे में पता चल सके, ताकि आप डेली माइनिंग कर सके, इसका बेनिफिट आप ले सके। मेन कारण यही था। और अगर आप खुद से किसी भी पाई की वेबसाइट का यूज करते हैं, मतलब कि पाई के नाम पर कोई भी अगर वेबसाइट है, तो सबसे पहले अगर मैंने उसको आपके साथ नहीं शेयर किया है, उसके बारे में मैंने वीडियो नहीं बनाया है, तो आपको उसे यूज़ नहीं करना है। एक बार आप मुझसे पहले पूछ ले, कमेंट सेक्शन में पूछ ले, Twitter पर मैसेज करें या Instagram पर मैसेज करें, कहीं पर भी मैसेज करके सबसे पहले पूछ ले, उसके बाद ही उस वेबसाइट पर आप जाएं या उसका आप टेस्ट करें या जो भी करें। या तो मैंने जिसके बारे में बताया उसको टेस्ट करें या तो आप ना करें। सबसे बेहतर ये है कि आप अभी कुछ ना करें। Pi Network में केवाईसी आता है, केवाईसी कंप्लीट करें, मेननेट चेकलिस्ट करें, Pi Coin अगर वॉलेट में आ जाता है तो उसे आप होल्ड करें, बाकी आपको कहीं पर भी कुछ भी नहीं करना है। जो भी नई चीजें आएंगी Pi Network में वो हम आपके साथ शेयर करेंगे, तो आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और किसी भी फालतू वेबसाइट पर आपको ट्रस्ट बिल्कुल भी नहीं करना है। उम्मीद है कि सारी चीज़ें आप समझ गए होंगे। कोई भी दिक्कत आए कमेंट सेक्शन खुला हुआ है, Instagram पर हम अवेलेबल है, इसके अलावा Twitter पर भी मैसेज कर सकते हैं, तो खुला हुआ है सारा कुछ, आप मैसेज कर सकते हैं, पूछ सकते हैं, उसका रिप्लाई हम आपको ज़रूर देंगे। हो सकता है थोड़ा सा टाइम लग जाए, लेकिन रिप्लाई आपको हंड्रेड परसेंट ज़रूर मिलेगा। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में, और हाँ, सेफ रहें, सिक्योर रहें।